हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं KR Saini, KR EDUCATION पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में बात करेंगे technician की सैलरी के बारे में, और आप सभी लोगों को मैं technician की latest salary slip भी आपको यहाँ पे दिखाने जाऊंगा जनवरी 2024 की। देखिए यहाँ पे railway जो है लगभग 9000 पदों पे technician की वैकेंसी आने की बात चल रही है, और technician के अंदर कई टाइप की जो है पोस्टें होती है। 2018 के अंदर जो technician की भर्ती आई थी उसमें चौरासी टाइप की जो है पोस्ट है, 84 टाइप की पोस्टें जो है नोटिफिकेशन में बता रखी थी अलग-अलग। तो वहाँ पे किसी जो है technician की पोस्ट में सैलरी कम ज़्यादा यहाँ पे वेरिएशन आता था, वो टीए वगैरह की या कोई अदर अलाउंसेज होते थे उनकी वजह से आता था। तो इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन सी पोस्ट पे सबसे ज़्यादा सैलरी आपको मिलने वाली है technician की, और अगर आपको जॉब प्रोफाइल जाननी है सभी पोस्ट की यहाँ पे अलग-अलग, उसके बारे में मैंने वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जब भी technician की वैकेंसी आई तो आप फॉर्म भरने से पहले उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा कि किस पोस्ट की जो है क्या जॉब प्रोफाइल रहती है, उसमें आपको क्या काम करना होगा, कितनी सैलरी मिलेगी। हालांकि सैलरी के बारे में इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि किस पोस्ट पे जो है पूरे महीने का भी टी यहाँ पे मिलता है technician की। और आज जो सैलरी स्लिप मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो टीआरडी की जो technician होता है टीआरडी के अंदर, उसकी आपको सैलरी स्लिप दिखाऊंगा। दोस्तों आप railway के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें जीके और जीएस आती है या फिर जो है सीजीएल वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, तो इसके लिए जीके के लिए best बुक मैं यहाँ पे सजेस्ट करना चाहूँगा। किरण पब्लिकेशन की जो बुक आती है वन लाइनर अप्रोच है, और नवीनतम जो एनसीईआरटी का नवीनतम पैटर्न है उस पर आधारित बुक है। और इसके अंदर दोस्तों यहाँ पे प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है आज तक जो आपके चाहे railway हो गया या फिर जो सीजीएल वगैरह हो गया, उनमें जीके और जीएस के जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो आपको यहाँ पे इस बुक में मिलने वाले हैं। और ये दो बुक जो है आप ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी माध्यम से आप ले सकते हैं। और दोनों एडिशन इसका इंग्लिश का भी एडिशन आपको मिल जाएगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही एडिशन में ये बुक आपको मिल जाएगी। दोस्तों स्क्रीन पे आप एक सैलरी स्लिप देख पा रहे होंगे, ये जो है जनवरी महीने की है और उत्तर, उत्तर पश्चिम railway यानी जयपुर डिवीजन में ही ये भाई कार्यरत है। और यहाँ पे देखिए सैलरी के अंदर जो है इसकी पर्सनल डिटेल थी वो हाइड कर दी गई है। और इसमें क्या क्या होता है देखिए, नेम होता है पहले, फिर डेजिग्नेशन होगा, ऑपरेट आपका जो डिपार्टमेंट होगा, जैसे कि ये पोस्ट जो है टीआरडी की इलेक्ट्रिकल के अंदर आती है तो इसलिए इसका विभाग हो गया। और आपका जो स्टेशन होता है वो आपका यहाँ पे हो जाएगा हेडक्वार्टर, और कौन बिल यूनिट हो गया, आधार नंबर हो गए, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ हो गई, और कार्यखंड डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो है भाई की 2021 यानी पिछली भर्ती जो technician की थी उसमें ही इनका जो है सिलेक्शन हुआ था। अभी लेवल 2 में ही है technician की जो भर्ती है वो लेवल 2 की भर्ती है, इनका अभी तक कोई प्रमोशन नहीं हुआ है। बेसिक 21,700 यानी इनको एक दो इंक्रीमेंट यहाँ पे मिल चुके हैं। वैसे 19,900 आपका इनिशियल बेसिक रहता है technician में अगर कोई भाई सिलेक्ट होता है तो। वेतन वृद्धि इनका जो है 1 जनवरी को इंक्रीमेंट लगता है, और इनका यहाँ पे मोबाइल नंबर वगैरह सारा कुछ जो है देखा। और इधर जो है दोस्तों यहाँ पे बैंकिंग डिटेल रहती है जो मैंने यहाँ पे हाइड कर दी गई। बीच वाले जो इसमें, अ, आपको लीव बैलेंस आपका दिखाएगा कितनी छुट्टियाँ आपके खाते में है। और यहाँ पे देखिए इनके पास 105 एल ए पी है, और जो सिक अपन इसको मेडिकल लीव मिलता है 70 है, और विदाउट पे जो है नहीं रहे। यहाँ पे देखिए इनकी वैकेंसी जो है सैलरी की बात कर लेते हैं। ग्रोस जो सैलरी बनी है इनकी 40,104।
रुपये इनकी सैलरी बनी है। तीन हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये इनका जो है रिकवरीज हुई है और नेट पे जो है इनको छत्तीस हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये यहाँ पे मिले हैं। तो अच्छी खासी सैलरी अपन मान सकते हैं, चालीस हज़ार के आसपास इनको सैलरी यहाँ पे ग्रोस इनकी बन रही है। और देखिए दोस्तों, इनकी जो सैलरी है अर्निंग्स में के अंदर क्या क्या है, इनका बेसिक पे हो गया इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये, डी ए हो गया अभी जो फोर्टी सिक्स परसेंट चल रहा है नौ हज़ार नौ सौ बयासी रुपये, जल्दी पचास परसेंट का अनाउंसमेंट भी हो जाएगा। हाउस रेंट अलाउंस इसका उन्नीस सौ तिरपन रुपये हो गया, ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो है तेरह सौ चौदह रुपये हो, नाइट ड्यूटी अलाउंस जो है दो सौ पाँच रुपये। हालांकि इनकी नाइट ड्यूटी बहुत रेयर लगती है, कभी इमरजेंसी में इनकी नाइट ड्यूटी यहाँ पे लगती है, बाकी जनरल इनकी नाइट ड्यूटी नहीं लगती है। और ट्रेवलिंग अलाउंस जो इनका अच्छा खासा बन जाता है चार हज़ार नौ सौ पचास रुपये इनको टीए भी मिलता है। क्योंकि दोस्तों टीआरडी में होता क्या है, जो आपने देखा होगा ओएचई होता है, ओवर हेड इक्विपमेंट्स जिसके इलेक्ट्रिक लोको वगैरह चलते हैं, तो उसका ओएचई का मेंटेनेंस इनको करना होता है। तो ये जो है अपने हेडक्वार्टर से आठ किलोमीटर दूर जब भी जाएंगे तो इनको टीए मिलेगा। बारह घंटे से ज़्यादा अगर हेडक्वार्टर से बाहर रहते हैं तो पाँच सौ रुपये पर डे इनका टीए बनता है। हालांकि बारह घंटे नहीं रह पाते हैं जनरली, तो सत्तर परसेंट टीए तो इनका बनता ही है, जो कि छः घंटे ज़्यादा रहते ही हेडक्वार्टर आउट ऑफ हेडक्वार्टर रहते हैं इनको सत्तर परसेंट मिल जाता है, यानी पाँच सौ का सत्तर परसेंट आपको मिल जाता है तीन सौ पचास रुपये। तो उस हिसाब से जब भी ये पर डे जो इनको तीन सौ पचास रुपये एक्स्ट्रा यहाँ पे मिलने वाले हैं। अब देखिए सबसे ज़्यादा से इनमें जो है इनके फिर रिकवरी की बात कर लेते हैं, तो रिकवरी में आपको railway एम्प्लॉय इंश्योरेंस स्कीम जो है इसमें तीस रुपये कटे हैं, new पेंशन स्कीम जो कि अपन एनपीएस बोल देते हैं तीन हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये, जो कि बेसिक प्लस डीए का दस परसेंट यहाँ पे कटता है। कर्मचारी कल्याण कोष में तीस रुपये कटता है। इस हिसाब से इनकी टोटल रिकवरी जो है वो हुई है यहाँ पे तीन हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये और ये आपका चालीस हज़ार एक सौ चार रुपये जो है टोटल इनका ग्रोस बना है। डिडक्शन करने के बाद में इनकी जो सैलरी आ रही है छत्तीस हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये। देखिए दोस्तों, अब जो है मैं बात करता हूँ कि किस जॉब की सबसे ज़्यादा सैलरी आपकी बनती है किस पोस्ट के ऊपर। तो यहाँ पे कुछ पोस्ट हैं जिन पे पूरे महीने का भी टीए बनता है, लेकिन दोस्तों अलग-अलग जो है पोस्टों का कुछ खासियत है, कुछ कमियां हैं। देखिए जहाँ पे आपको हर महीने या पूरे महीने का टीए मिलेगा तो वहाँ पे आपकी फैमिली लाइफ थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। जैसे कि आपको पूरे महीने वहाँ पे बाहर रहना होगा, जैसे कि आपका जो ट्रैक मशीन होता है, ट्रैक मशीन में अगर आप असिस्टेंट टेक्नीशियन हो तो आपको पूरे महीने बाहर रहना होगा, क्योंकि ट्रैक मशीनें जो है पूरे आपके आउट ऑफ हेडक्वार्टर ही यहाँ पे जनरली ड्यूटी काम करती है, तो वहाँ पे आपको पूरे महीने बाहर रहना होगा, अपने परिवार से दूर रहना होगा। तो उस हिसाब से आपको वहाँ टीए तो मिल जाएगा पूरे महीने का, लेकिन Job Profile जो है आपके हिसाब से सूटेबल नहीं रहने वाली है। इस हिसाब से टीआरडी जो होता है, टीआरडी एक तरह से बढ़िया जॉब अपन इसको मान सकते हैं, क्योंकि टीआरडी जो है अपने हेडक्वार्टर से दूर काम करने जाएगा और विद इन जो है आठ दस घंटे में वो अपने हेडक्वार्टर पे वापस पहुंच जाएगा, जबकि आपका ट्रैक मशीन में ऐसा नहीं होता है। इसके अलावा भी कई सारे पोस्ट हैं, जैसे वर्कशॉप में टेक्नीशियन हो गया, सी एन डब्ल्यू हो गया, आपका आपको टेलीकॉम में हो गया, आपके सिग्नल में टेक्नीशियन हो गए, कई तरह की जो है यहाँ पे पेंटर हो गया, ब्लैक स्मिथ हो गया, का कई टाइप की टेक्नीशियन की पोस्ट यहाँ पे होती है। Railway के अंदर टोटल 84 टाइप के टेक्नीशियन होते हैं। तो जनरली जो है पंद्रह बीस जो मेन मेन टेक्नीशियन की पोस्टें होती हैं जो सेफ्टी कैटेगरी से जुड़ी होती है तो उन पे ज़्यादा पोस्टें आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे शानदार मैं अगर बात करूँ सैलरी के अंदर तो आपकी ट्रैक मशीन हो जाएगी। ट्रैक मशीन में पूरे महीने का टीए मिलेगा। तो यहाँ पे जो सैलरी आप देख पा रहे होंगे ये सैलरी आपकी यहाँ पे लगभग पचास के आसपास पहुँच जाती है ट्रैक मशीन में अगर आप टेक्नीशियन हो तो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आ, मैं Job Profile के हिसाब से बात करूँ तो Job Profile के हिसाब से वर्कशॉप की जॉब अच्छी रहती है क्योंकि आपके वहाँ पे डे डे ड्यूटी रहती है, नाइट ड्यूटी वगैरह नहीं लगती है। टीआरडी की भी Job Profile अच्छी है, टीआरडी के अंदर भी आपकी नाइट ड्यूटी वगैरह नहीं लगती है, दिन दिन वो वर्क होता है, जब भी आपको जो ब्लॉक वगैरह मिलेगा तभी आपको काम करना है। तो दिन में जो है दो तीन घंटे का काम होता है तो ज़्यादा जो है हार्ड वर्क नहीं होता है। इसके बाद में आप जो है टेलीकॉम भी यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। टेलीकॉम के अंदर भी कोई बहुत ज़्यादा वर्कलोड नहीं होता है। और दोस्तों इन पे अगर आपको डिटेल से जानकारी चाहिए तो इसका वीडियो मैंने बना रखा है ऑलरेडी, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ जाके हम सभी जो Job Profile है इनके बारे में देख सकते हैं, कौन सी जॉब आपके लिए सूटेबल रहेगी, क्योंकि किसी जॉब में यहाँ पे सैलरी ज़्यादा रहेगी और किसी जॉब में आपकी जो है फैमिली लाइफ अच्छी रहेगी। तो दोनों ही चीज़ें जो है, अगर आपको पैसा ज़्यादा चाहिए तो आपको फिर फैमिली के साथ में या फिर जो आपको बाहर ही रहना पड़ेगा। जैसे कि ट्रैक मशीन की जॉब है उसमें आपको पूरे महीने का टी मिल जाएगा, लेकिन आपको अपने घर से दूर यहाँ पर रहना पड़ेगा, फैमिली को भी आप यहाँ पे जनरली साथ नहीं रख पाओगे। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे सैलरी अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग जो है दी जाती है, टीए वगैरह के हिसाब से यहाँ पे ऊपर नीचे हो जाता है। बाकी और तो बेसिक डीए वगैरह या H R A T P वगैरह तो सबको मिलता ही है, टीए ही से ही जो है सैलरी में यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन देखने को मिलता है। तो ये थी दोस्तों यहाँ पे टीआरडी की जो है सैलरी स्लिप। अगर आप नए लगते हो, मैं बात करता हूँ कि अभी जो वैकेंसी आएगी उसमें अगर इनिशियल आप इसमें टेक्नीशियन की किसी पोस्ट पर चुने जाते हो तो देखिए आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ आपका बेसिक रहेगा और पचास परसेंट अभी डी हो गया तो यहाँ पे दस हज़ार लगभग आप जो है यहाँ पे डीए मान सकते हो। और आपका जो है एच आर ए नौ दस दस परसेंट एच आर ए मान लेंगे तो उन्नीस सौ आपका जो है एच आर ए हो जाएगा और यहाँ पे चौदह सौ के आसपास जो है आपका टी पी ए हो जाएगा। और पाँच से सात हज़ार रुपये अगर आप टी ए वाली पोस्टों पे जाते हो तो कम से कम पाँच से सात हज़ार रुपये आपका यहाँ पे टीए बन जाएगा। तो इस हिसाब से आपकी जो है पैंतीस से चालीस हज़ार के करीब जो है सैलरी आपकी बनने वाली है इनिशियल, अगर आप टेक्नीशियन की पोस्ट पे चुने जाते हो तो। तो ये थी जानकारी दोस्तों टेक्नीशियन की सैलरी के बारे में। और किसी भी टाइप का अगर आपके मन में डाउट है टेक्नीशियन की जॉब को लेके, टेक्नीशियन की सैलरी को लेके, तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you.